Hello friends, welcome to trickyjunction. आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग basic maths part two video है ये, जिसमें कैलकुलेशन बताएंगे आज कुछ जो कि बहुत आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट्स होंगे आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो भी ONEDAY Exams है उसमें क्या है, टाइम कम मिलता है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो उससे पहले आपको कुछ कैलकुलेशन का ट्रिक आप लोगों के पास होनी चाहिए। तो उसी में से कुछ कैलकुलेशन लेके आया हूँ जिसमें कुछ मल्टीप्लिकेशन का ही है पार्ट है ये। तो इसमें आप देखेंगे जो मल्टीप्लिकेशन का पार्ट है तो आप कैसे सॉल्व करते हैं इसको आप अच्छे से देख लेंगे, उसको सीख लेंगे और बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो इस पर आप क्या करेंगे, अच्छे से आपको ये समझ में आ जाएगा चीज़ें और बहुत ही कम समय में कैलकुलेटिव पार्ट को आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ पे कैलकुलेशन समझाने से पहले कुछ चीज़ें बता देता हूँ आप लोगों को, जो आप यहाँ पे ऐसे याद रखेंगे। देखिए कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग तब होगा जब आप क्या करेंगे, दो से लेके तीस तक का टेबल याद कर लेंगे आप। ठीक है, और क्या करना है हमें, एक से लेके पचास तक का स्क्वायर करना है आपको, और एक से लेके तीस तक का क्यूब याद करना है। अगर ये तीनों चीज़ आप करते हैं, देखिए मुझे पता है ये सब चीज़ें ट्रिक के थ्रू निकाल लेते हैं, मैंने काफ़ी सारे वीडियो बना रखा है उन पे जो ट्रिक से कैसे स्क्वायर निकालना है, क्यूब निकालना है, टेबल बनाना है। तो इस पर आपको क्या करना है, नहीं इसको टिप पे यानी जुबान पे एज it is, मतलब जैसे ही पच्चीस का स्क्वायर या पैंतीस, पंद्रह, पचास कुछ भी हो तो आपके जुबान पे आ जाना चाहिए। तो इससे कैलकुलेशन आपका क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। और दूसरी चीज़ देखिए, आप क्या, मैं मल्टीप्लाई की बात करूंगा तो यहाँ पे दो डिजिट का मल्टीप्लाई बताऊंगा आज मैं आप लोगों को पहले, फिर उसके बाद काफ़ी सारे नंबर वो भी बताऊंगा, जैसे नाइन का, इलेवन का, फाइव का, टेन का। तो देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले दो डिजिट का नंबर, तो दो डिजिट के नंबर को मल्टीप्लाई हम कैसे करते हैं। देखिए सबसे पहले छोटा नंबर लेता हूँ मैं पंद्रह, पंद्रह को अगर हम तेरह से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, तो समझिएगा एक बार इसको। मैं क्या किया, पंद्रह को तेरह से मल्टीप्लाई करना है, एक तो बिल्कुल ये वाला मल्टीप्लाई होता है और सबको क्या करना है अभी सम कर दीजिएगा, तो जो भी नंबर होगा ये नंबर आ जाएगा। लेकिन नहीं, एक कुछ अलग तरीका जो कम समय में आपको क्या करे ये आंसर दे। तो देखिए यहाँ पर कैसे कम समय में आंसर देगा आपको। सबसे पहले इसको गुना कीजिए, कितना हो जाएगा, पाँच को तीन से गुना करेंगे कितना होगा पंद्रह, तो पंद्रह का पाँच लिखिए और आगे बढ़ा दीजिए एक। ठीक है, अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तीन को जब एक से गुना करेंगे तो कितना होगा तीन, तो यहाँ पर तीन लिख दीजिए। जब पाँच को एक से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, और सबको जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ और एक नौ। ठीक है, और एक को एक से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा ये एक। तो जब पंद्रह को आप तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, वन नाइन्टी फाइव मिलेगा। एक बार और बताता हूँ दूसरे क्वेश्चन में, देख लीजिएगा आप।
दो डिजिट का मल्टीप्लिकेशन देखिए आपको लगता होगा जो आप कर रहे होंगे वही आसान है, लेकिन नहीं, ये भी बहुत आसान है, आप उसको समझेंगे। देखिए एक और क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं इसको। चलिए इसमें मल्टीप्लाई करना है तो सबसे पहले क्या करना है, देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, नाइन को थ्री से यानी नौ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा आपको, सत्ताईस। तो सत्ताईस का सात लिखिए और दो आगे फॉरवर्ड कर दीजिए, रहने दीजिए यहाँ पर। अब क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी चार को नौ से गुना करेंगे तो कितना मिलेगा, नौ चौक छत्तीस। तो लिखने का तरीका भी देखिए, इकाई के अंक के साइड से लिखेंगे हम, और पाँच को तीन से गुना करना है तो कितना हो जाएगा, पाँच इंटू तीन कितना हो जाएगा, पंद्रह। और इनको जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, छः छः दो आठ और पाँच तेरह, तेरह का तीन हो जाएगा और एक बचा। अब इसको मैंने ऐड कर लिया तो इसको काट दीजिए और पाँच को चार से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, बीस इक्कीस बाईस और तीन कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो पच्चीस का पच्चीस क्या करना है आपको, लिख देना है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, पच्चीस सैंतीस आपका आंसर हो जाएगा। तो मैंने क्या किया, देखिए दोस्तों यहाँ पर पहली बार मैंने नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई किया, कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन, सेवन रहने दिया, टू आगे बढ़ा दिया। अब नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हुआ, थर्टी सिक्स लिख दिया हमने, यूनिट डिजिट के सामने यूनिट डिजिट को लिखना है। अब आगे क्या करना है, देखिए फाइव से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन, अब इनको जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, सिक्स टू एट और एट फाइव कितना हो जाएगा, थर्टीन, थर्टीन का थ्री और वन क्या करना है हमें आगे भेज देना है। चलिए अब आगे देखेंगे, पाँच को चार से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, बीस, और इक्कीस बाईस और तीन कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, पच्चीस सैंतीस। तो दो तीन क्वेश्चन इसी पे करवा देता हूँ मैं आप लोगों को, जो कि बहुत आसानी से समझ में आ जाना चाहिए आप लोगों को ये क्वेश्चन। चलिए आगे देखेंगे आप, अगर समझ में आ गया होगा तो वीडियो रोक के आप लोग उसको सॉल्यूशन ले सकते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर, तो देखिए सात को छः से गुना करना है ना, पहला स्टेप क्या करना है, इनको दोनों को गुना करना है। तो सात को जब छः से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, बयालीस, चार आगे कर दीजिए, सात तिया कितना होता है इक्कीस, ऐसे लिख देना है, और सात छः के बयालीस, तो कितना हो जाएगा चार दो छः और एक सात। ठीक है, अब ये यूज हो चुका है, इसको काट दीजिए, और सात तिया कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस दो तेईस और चार कितना हो जाएगा ये सत्ताईस। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा टू डबल सेवन टू, तो ये आपका आंसर हो गया। तो यहाँ पे दो डिजिट का मल्टीप्लाई मैंने बताया आप लोगों को। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से आप लोग इस पर प्रैक्टिस कीजिएगा। पहले एक बार प्रैक्टिस करके सीख लीजिए, तो कि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आप लोगों के लिए ये ईजी हो जाएगा।
चलिए आगे देखेंगे, 89 को क्या करना है, 93 से मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो जाएगा ये, 9 को 3 से गुना करेंगे कितना, 27, दो आगे फॉरवर्ड कर दीजिए, आठ थ्री चौबीस और नौ नौ इक्यासी, तो कितना हो जाएगा चार दो छः एक सात, ये यूज हो गया उसका, अब कितना हो जाएगा नौ अठे बहत्तर, बहत्तर और आठ कितना होता है अस्सी, और दो कितना हो जाएगा बयासी, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बयासी सतहत्तर, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो दो डिजिट का मल्टीप्लाई हमने यहाँ पर देखा। आगे वीडियो में आप लोगों के लिए Basic math में ही तीन डिजिट का मल्टीप्लाई, चार डिजिट का मल्टीप्लाई, जो कि जितना आसान हो सके आप लोगों को पेपर के लिए उतना आसान यहाँ पे करवाया जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे दूसरा चीज़, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया आप लोगों को, समझ लीजिएगा और उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर समझ आ जाए तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। चलिए एक चीज़ देखिए यहाँ पे किसी भी डिजिट को 10 से मल्टीप्लाई करना है, यदि मान लेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय 10, यानी किसी भी डिजिट को क्या करना है 10 से मल्टीप्लाई करना है। तो मानिए यहाँ पर 41 को 10 से गुना करना है तो रिजल्ट हमारा क्या होगा, तो क्या कितना लिखा है 41 ना, तो 41 लिख दीजिए और एक जीरो लगा दीजिए, ये आपका आंसर हो गया। यहाँ पर देखेंगे आप क्या 516 को 10 से मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो जाएगा, इस पर एक जीरो लगा दीजिए, 5 1 6 और जीरो, जो नंबर है वो रहने दीजिए और एक जीरो आप लगा दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा। यहीं पे बात मैं करता हूँ आप लोगों को 100 से मल्टीप्लाई करने की, 234 इंटू सौ से मल्टीप्लाई करना है तो क्या कीजिएगा आप 234 तो लिखिए और कितना डिजिट है दो जीरो है तो दो जीरो लगा दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से देखेंगे यहाँ पर जब बावन को हज़ार से गुना करना है तो क्या करेंगे आप, बावन तो रहने दीजिए, लिख दीजिए, और कितना जीरो है तीन जीरो, तो तीन जीरो लगा दीजिए, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। देखिए बिल्कुल आसान तरीके से बताया मैंने आप लोगों को, दस का मल्टीप्लाई सौ का हज़ार का, तो ये भी कर लेंगे आप यहाँ से, समझ में आ गया होगा उम्मीद करता हूँ। चलिए आगे देखेंगे आप किसी भी डिजिट को पाँच से मल्टीप्लाई करने का क्या करना है। देखिए ये समझने की चीज़ है, अगर पाँच वाली सीख लेंगे, शायद आज तक ऐसा बताया नहीं गया है, क्योंकि मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा फाइव। देखिए अब किसी भी डिजिट को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, जैसे देखेंगे यहाँ पर वन टू थ्री और फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, कोई भी नंबर ले सकते हैं आप, नंबर में कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी नंबर उठा सकते हैं यहाँ से। तो देखिए हाँ यहाँ पे वन टू थ्री फाइव, यानी इन डिजिट को क्या करना है मुझे पाँच से मल्टीप्लाई करना है। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले उन डिजिट पे यानी वन टू थ्री फाइव पे क्या कीजिए, एक जीरो लगा दीजिए और इसको आधा कर दीजिए, यानी कितना हो जाएगा ये, यानी दो से भाग दे दीजिए। तो दो से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो छक्के बारह, दो और दो सत्ते चौदह और दो पंचे दस, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, छः हज़ार एक सौ पचहत्तर यानी सिक्स वन सेवन फाइव, यानी वन टू थ्री फाइव को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, सिक्स वन सेवन फाइव। समझे, एक और एक बार और समझा देता हूँ। जैसे वन टू थ्री फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो क्या करना है मुझे, मैंने बताया इस पर एक जीरो लगा दीजिए आप और उसको आधा कर दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा। क्योंकि किसी भी चीज़ को आधा करने के लिए क्या करना पड़ता है, दो से भाग देना पड़ता है। तो ये चीज़ें हमारे लिए क्या होता है, बेहद आसान हो जाती है। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं इसी चीज़ पे। चलिए आगे देखेंगे आप nine six seven three multiply by five, तो क्या करेंगे आप इसको, आप एक जीरो लगा देंगे यहाँ पे, पाँच से गुना करने हैं और आधा कर देंगे, कितना हो जाएगा, दो चौके आठ, एक दो अठे सोलह, दो तिया छः, एक दो छक्के बारह और दो पंचे दस। तो आपका आंसर क्या क्या हो जाएगा, अड़तालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ, यानी four eight three six five. पाँच से मल्टीप्लाई करने का तरीका मैंने बताया, जीरो लगा देना और आधा कर देना है, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें देखेंगे आप, जैसे मैंने बता दिया पाँच से दस से, और यहाँ पे एक और चीज़ देख लीजिए, जैसे यहाँ पे क्या करना है मुझे, किसी भी डिजिट को 11 से मल्टीप्लाई करना है, किससे मल्टीप्लाई करना है, 11 से मल्टीप्लाई करना है, तो वो आंसर क्या होगा हमारे पास। तो देखिए यहाँ पर 11 से मल्टीप्लाई करने का तरीका, वन टू थ्री फोर फाइव को क्या करना है, इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, यानी एक दो तीन चार पाँच को क्या करना है, ग्यारह से मल्टीप्लाई करना है। कोई बात नहीं जी, बहुत आसान तरीका से सीखेंगे आप। देखिए ये सब चीज़ें काम आएगा, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे पेपर में उतना ज़्यादा ये काम आएगा। देखिए लास्ट डिजिट में क्या है, पाँच, तो पाँच को एज इट इज लिख दीजिए आप। चलिए अब आगे देखिए, एक दो, ये दोनों नंबर को क्या करना है, प्लस करते चलना है। तो पाँच को चार में जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा, नाइन मिलेगा। बहुत बढ़िया। जब चार में तीन, यानी तीन में चार या चार में तीन, देखिए जब तीन में चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। बहुत बढ़िया। आगे बढ़िए, जब तीन में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और दो में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और ये लास्ट का लास्ट डिजिट तो आपका यह क्या हो जाएगा, आंसर हो गया। एक सौ पैंतीस सात सौ पंचानवे क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। एक बार और बता देता हूँ मैं, मैंने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये किया, ग्यारह से मल्टीप्लाई करना था तो पाँच का जो लास्ट डिजिट में है ना उसको एज इट इज लिख दीजिए। क्या करना है, एज इट इज लिख देना है। तो पाँच का पाँच लिख दिया। अब क्या करना है, जोड़ते चलना है। पाँच और चार कितना हो गया, नौ, चार और तीन कितना हो गया, सात, तीन और दो कितना हो गया, पाँच, और दो और एक कितना हो गया, तीन और एक। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो गया। चलिए एक और क्वेश्चन देखेंगे।
ग्यारह का मल्टीप्लाई करना पेपर में आ भी जाता है, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन देख लीजिए वहाँ पर। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है फाइव एट नाइन टू को क्या करना है, इलेवन से मल्टीप्लाई करना है। तो क्या बताया था मैंने, लास्ट डिजिट को ऐसे लिख देना है जैसे लिखना है आपको, तो टू लिख दीजिए वहाँ पर, और ये कितना हो जाएगा, नौ और दो कितना होता है ग्यारह, ग्यारह का एक आगे एक भेज दीजिए, नौ और आठ कितना हो जाएगा सत्रह, और एक कितना हो जाएगा अठारह, फिर से एक बच गया तो आगे भेज दीजिए, आठ और पाँच कितना तो कितना होगा तेरह और एक चौदह, एक बचा पाँच और एक कितना हो जाएगा छः, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा चौंसठ आठ सौ बारह। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा। एक और क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर, जब तक आप लोग कमेंट करके बताएंगे नहीं कहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है, फिर दूसरी क्लास में कैसे बता पाऊंगा आप। चलिए यहाँ पे देखेंगे, अल दो तीन चार पाँच छः मल्टीप्लाई बाय इलेवन। अब देखिए one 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 multiply by one one, यानी ग्यारह से मल्टीप्लाई करना है, उसको कैसे करेंगे आप। देखिए लास्ट में क्या है एक ना, तो एक को एज it is लिख दीजिए और इन दोनों को ऐड कीजिए, एक और दो कितने, एक और एक कितना हो जाएगा दो, आगे भी ऐड करते चलिए, एक और एक कितना हो जाएगा दो, एक और एक कितना हो जाएगा दो, एक और एक कितना हो जाएगा दो, और एक और एक कितना हो जाएगा दो, और लास्ट में क्या बचा एक ना, तो एक लिख दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा one two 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 one, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो मैंने फिर से बता दिया, लास्ट डिजिट को ऐसे ही लिखना है जैसे लास्ट डिजिट है। फिर बाद में देखिए अगर प्रॉब्लम है ना तो ये ऐसे सर्कल करते चलिएगा, सेमी सर्कल करते चलिएगा। इसको मैंने ऐड कर लिया, ऐड कर लिया, ऐड कर लिया, ऐड कर लिया, और इस पर काफ़ी सारे नंबर आप खुद से बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए और उन चीज़ों पे अपना कमांड कीजिए, और आने वाले एग्जाम में जो कैलकुलेशन का पार्ट है इसको स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि एग्जाम में कम समय देना आपके क्वेश्चन पे, और जब कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग होगा तो क्या हो जाएगा, कम समय हम एग्जाम में दे पाएंगे। ठीक है, तो ये था आज का Basic maths का Part-2। नेक्स्ट वीडियो ऐसे आते रहेंगे आप लोगों के पास, तो चैनल को सपोर्ट कीजिए, वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और मेरे साथ बने रहिए इस चैनल पे। मैथ्स, रीजनिंग और जीएस के क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे कराए जाएंगे। Thank you so much.